बहुत बुरा लगता है जब लोग कॉन्डम्स को ना ऐसे सड़क पे फेंक देते हैं या डस्टबिन में डाल देते हैं। If you are using a condom it's your responsibility कि आप उसे प्रॉपरली डिस्पोज करें। लेकिन एक condom को कैसे डिस्पोज करना है, कैसे उतारना है और कहाँ फेंकना है ताकि इन्वायरमेंटली फ्रेंडली भी हो, आपकी प्रिवेसी पे भी इशू ना हो और condom में से जो वो लीकेज है या जो आपका स्पर्म है वो स्प्लिट ना हो। चैनल पे नए हैं जरूर सब्सक्राइब करें। मैं हूँ doctor NEHA METHA, ऐसी बहुत सारी वीडियोस बनाती हूँ जो कि आपको सेफ सेक्स प्रैक्टिस करने पे इन्वॉल्व करती है। जरूर सब्सक्राइब कर दें और अगर आप भी condom का इस्तेमाल करते हैं या करने वाले हैं तो वीडियो को पूरा अंत तक देखेंगे। यूजली जब आप सेक्स परफॉर्म कर चुके होते हैं तो आप condom के बिल्कुल टील से अपने स्पर्म, अपने condom को रिमूव करते हैं, आपका पेनिस बिल्कुल फ्रेश हो जाएगा। इसके बाद आपको इसे ऐसे नहीं फेंकना है। तो जब आपने condom को यूज कर लिया, ऐसे उस पर बलून की तरह नॉट लगा दीजिए और प्लीज उसे ऐसे फेंकने की जगह एक छोटा सा पेपर बैग या कोई भी छोटा सा आपको वहाँ पेपर मिलता है उसके अंदर डाल के प्लीज इसे डस्टबिन में डालिए। Don't ever flush it, इसको कभी भी आपको फ्लश नहीं करना है और हमेशा एक रैपर में पैक करके ही डस्टबिन में डालना है ताकि वो लोग जो कि गंदगी उठाते हैं, maybe sweeper, somebody biomedical waste people, उनके साथ ये स्पिलेज ना हो। मोरओवर अगर आपको एचआईवी है या दूसरी प्रॉब्लम्स हैं तो वो रैपिडली फैल सकती हैं, तो better to put it in a disposable bag और तभी फेंकिए। प्लीज इसे फ्लश नहीं करना है, इसे ऐसी जमीन पे नहीं फेंकना है, it's a big no no. Moreover कई लोग इसे खाने वाली जगह पे फेंक देते हैं या क्लीन करने की कोशिश करते हैं। It's not at all important, just put it in a dustbin. Channel पे नए हैं जरूर सब्सक्राइब करें और ऐसी वीडियोस के लिए कनेक्टेड रहें।